हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस वीडियो में देखने जा रहे हैं आयुर्वेद में प्रयोग होने वाले मुख्य औषधि kalmegh के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। हिंदी में इसे हम kalmegh, कल्पनाथ आदि नामों से जानते हैं। बंगाली में इसे हम kalmegh, मराठी में इसे हम ओली किरियात, गुजराती में करियातू आदि नामों से जाना जाता है। संस्कृत में इसे हम भूनिम्ब अथवा kalmegh के नाम से जानते हैं। यह एकेंथेसी फैमिली से बिलोंग करता है तथा इसका लैटिन नेम है एंड्रोग्राफिस पैनिकुलेटा। स्वरूप, इसका क्षुप एक से तीन फीट ऊंचा वर्षायु होता है। कांड, इसका कांड नीचे से चिकना तथा ऊपर से रोमस होता है। पत्र रेखाकार भालाकार होते हैं, चिकने तथा डेढ़ से दो इंच लंबे होते हैं। पुष्प, इसके पुष्प सफ़ेद रंग के अथवा हल्के बैंगनी रंग के होते हैं तथा पुष्प मंजरी में लगते हैं। फल, इसके फल यव आकार के चौड़े तथा नए फल रोमस और प्रौढ़ चिकने होते हैं। बीज, इसके बीज चतुष्कोण पीले या भूरे रंग के होते हैं। इसका पंचांग अत्यंत तिक्त होता है। सितंबर मई में इसके पुष्प और फल लगते हैं। उत्पत्ति स्थान, यह समस्त भारत में पाया जाता है। रासायनिक संगठन, इसके पत्र में कालमेघिन तथा एंड्रोग्राफोलिड नामक तिक्त पदार्थ पाया जाता है। गुण, लघु रुक्ष गुण, रस तिक्त रस, विपाक कटु विपाक, वीर्य उष्ण वीर्य। दोष कर्म, यह मुख्य रूप से कफ तथा पित्त शामक होता है। इसके आयुर्वेद में प्रयोग के बारे में हम जानते हैं। इसका प्रयोग यकृत उत्तेजक तथा पित्त सारक, रेचन तथा कृमिघ्न होता है। इसका उपयोग प्रमुख रूप से यकृत वृद्धि, विबंध और कृमि रोगों में यह उपयोगी है। यकृत रोगों में इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग होता है। ज्वर के बाद उत्पन्न दौर्बल्य में भी इसका प्रयोग किया जाता है। प्रयोज्यांग, पंचांग, विशिष्ट योग, kalmegh, तरल सत्व। Thanks for watching. Have a good day.